नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आपने देखना शुरू कर दिया है Khabron Ke Piche. रात 9 बजे एक नई कहानी लेकर हम आपके सामने हाजिर होते हैं। अपराध की दुनिया की कई कही अनकही कहानियों में से एक कहानी हम आपके साथ साझा करते हैं। तो देखिए, आज Khabron Ke Piche का एपिसोड नंबर है 430 और हम चल रहे हैं मोकामा के बाहुबली विधायक Anant Singh की शॉर्ट सीरीज में। और यह श्रृंखला, शॉर्ट श्रृंखला शुरुआत हुई Khabron Ke Piche के एपिसोड नंबर 425 से। तो आज Anant Singh की शॉर्ट सीरीज की यह छठी कहानी है। देखिए, बहुत फ्लैशबैक में जाने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है आपने पिछली कहानियों को सुना है, लेकिन बस तारतम्य बैठाने को इतना बता देते हैं कि Anant Singh मुसीबत में घिर गए थे साल 2019 में। 16 अगस्त 2019 को उनके Barh स्थित लदमा घर पर आईपीएस लिपि सिंह ने रेड की थी, जहां से ए के सैंतालीस और हैंड ग्रेनेड की जब्ती दिखाई गई थी। इसके बाद 17 अगस्त 2019 को Anant Singh फरार हो गए। 23 अगस्त 2019 को उन्होंने दिल्ली की कोर्ट में समर्पण किया, आत्मसमर्पण किया। फिर 25 अगस्त को उन्हें पटना लाया गया, बाढ़ में हाजिर कराया गया कोर्ट में। और इसके बाद 29 अगस्त को Anant Singh के तब के सबसे खास शागिर्द या सहयोगी Lallu Mukhiya ने भी कोर्ट में सरेंडर बोल दिया था। कोर्ट में सरेंडर बोलने के पहले जब तक उन्होंने नहीं किया था, पुलिस ने उनके घर की कुर्की जब्ती की थी। और 29 अगस्त को ही एक और वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें Anant Singh के तब के सबसे बड़े दुश्मन Viveka Pahalwan के घर में दो ए के सैंतालीस लहराते हुए दो लड़के दिखाई पड़े थे। ये दो लड़के थे चंदन और विक्की, जिन्हें 9-10 सितंबर 2019 की रात को मोकामा स्टेशन के पास गिरफ्तार किया गया था, जब ये कोलकाता भागने के फिराक में थे। देखिए अब आगे की कहानी। देखिए, अब Anant Singh से पूछताछ की तैयारी है, मतलब बेऊर जेल से बाहर निकालने की तैयारी है। और करीब 40 सवाल तैयार किए गए हैं। Anant Singh से राज जानना है, Anant Singh से सब कुछ जानना है। ऐसा लग रहा है कि पुलिस जो है Anant Singh से बहुत कुछ उगलवा लेगी। तो देखिए, कोर्ट में अर्जी दी जाती है Anant Singh को पुलिस रिमांड में लिए जाने की। अर्जी स्वीकार की जाती है, 2 दिनों की रिमांड मिलती है, पुलिस रिमांड मतलब 2 दिनों की पुलिस कस्टडी में रखकर पूछताछ की जा सकती है। आईपीएस लिपि सिंह केस की आईओ हैं जो ए के सैंतालीस और हैंड ग्रेनेड की जब्ती हुई है। Lallu Mukhiya उस वायरल ऑडियो के एक्यूज हैं जिसमें भोला सिंह और मुकेश सिंह की हत्या की प्लानिंग विधायक के साथ की जा रही थी। मतलब Anant Singh के साथ Lallu Mukhiya भी उसके एक्यूज थे। तो कोर्ट से Lallu Mukhiya को भी रिमांड पर लिए जाने की अनुमति मिल गई है। मतलब दोनों को बेऊर जेल से निकाला जाएगा और इसके बाद पूछताछ होगी, आमने सामने बैठाकर अलग अलग। तो यह तैयारी है। अब Anant Singh को बाहर निकाल लिया गया है, जेल से बाहर पूछताछ के लिए, Lallu Mukhiya को भी। तब तक पुलिस ने यह और पता किया कि Anant Singh के दो ए के सैंतालीस पहले भी जब्त किए गए थे। तो कहां? तो मालूम यह हुआ कि 2001 में एक ए के सैंतालीस सकसोहरा थाना क्षेत्र में रेड हुई थी। उदय सिंह, जो Anant Singh के आदमी बताए जाते थे, उनके यहां ए के सैंतालीस की जब्ती हुई थी। दूसरा ए के सैंतालीस Anant Singh के खास रहे नागा नरेश के पास से जब्त की गई थी, जब नागा नरेश का मर्डर बेगूसराय में कर दिया गया था। तो यह पहले का इतिहास था ए के सैंतालीस का Anant Singh के मामले में। तो देखिए, अब जबकि Lallu Mukhiya और Anant Singh को जेल से बाहर निकाल लिया गया है तो क्या-क्या होगा और कहां ले जाया जा रहा है। तो पहले तो बड़ा ही सीक्रेट रखा गया कि कहां पूछताछ होगी, लेकिन आखिरकार ले जाया गया पटना की महिला थाने में, गर्दनीबाग में है। वहीं Anant Singh से पूछताछ शुरू हुई। पूछताछ के लिए और Anant Singh की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए खास सीसीटीवी कैमरे लगाए गए और इसके साथ ही वहां वीडियोग्राफी की तैयारी हुई ताकि जो पूछताछ हो उसका वीडियो एडिशन भी तैयार किया जा सके। साथ में उस वायरल ऑडियो के बारे में एफएसएल के समक्ष Anant Singh की पेशी हुई, पुलिस हेडक्वार्टर ले जाया गया। Anant Singh से पूछताछ हुई। उस वायरल ऑडियो के कई ऐसे शब्द थे जिसे दोहराने के लिए Anant Singh को कहा गया। Anant Singh के सामने एक कागज रखा गया जिसमें उस वायरल ऑडियो के 24 शब्द थे, लेकिन Anant Singh ने उस कागज को पढ़ने से मना कर दिया। उन्होंने कहा मुझे पढ़ना नहीं आता है। तो फिर कहा गया इन शब्दों को कहिए जो वायरल ऑडियो में था। बुतरुआ, बुतरुआ इस्तेमाल किया जा रहा था शूटर्स के लिए जो भोला सिंह और मुकेश सिंह की हत्या के लिए भेजे गए थे। एकदम बरियार मतलब मजबूत, छप्पन, एक छप्पन की बात हो रही थी। बिहने मतलब सुबह, कुल के मंगा मतलब सभी को बुला लो, सांझे, ऐसे शब्द थे। सौ परसेंट, बैरलबा, कैले रहा मतलब कोई काम पहले कैले रहा, और सिस्टम में इस तरीके की बात। तो एफएसएल में भी Anant Singh की पेशी हुई और Anant Singh से इन शब्दों को दोहराने के लिए कहा गया और उन्होंने कुछ शब्द दोहराए। यह भी सही है कि बाद में जब एफएसएल से रिपोर्ट आई उस वायरल ऑडियो की, तो कहा गया कि Anant Singh की आवाज का मिलान सही था। तो यह बात उस मामले में हुई जो वायरल ऑडियो था। और इसी बीच देखिए 30 अगस्त 2019 को ही Anant Singh के दो और सहयोगियों ने बाढ़ कोर्ट में सरेंडर कर दिया। इनमें एक भूषण सिंह उर्फ शशिभूषण और दूसरा रजनीश उर्फ चूहा। ये दोनों Anant Singh के लिए कितने महत्वपूर्ण पता नहीं, लेकिन कहा यह गया कि ये दोनों वांटेड थे। और भूषण सिंह उर्फ शशिभूषण के बारे में तो यह तक कहा गया कि जब एफएसएल के लिए पहुंचे थे, एफएसएल में आवाज का नमूना देने को Anant Singh को हेडक्वार्टर ले जाया गया था, तब यह भूषण सिंह एलियस शशिभूषण वहां पहुंच गया था, लेकिन उस दिन किसी ने इसकी पहचान नहीं की थी। बाद में जब हंगामा हुआ और पुलिस ने तलाश शुरू की तो कोर्ट में सरेंडर हो गया। दूसरा जिसने सरेंडर किया था बार की अदालत में, वह रजनीश उर्फ चूहा था। इन दोनों के खिलाफ जो पुलिस में मामला लंबित बताया गया, जिसमें गिरफ्तारी होनी थी, वह मामला था विवेका पहलवान के भतीजे करमबीर सिंह द्वारा दर्ज कराई गई एक प्राथमिकी। इस प्राथमिकी में यह कहा गया था कि इन दोनों ने घर पर चढ़कर गोलीबारी की, धमकाया और जानलेवा हमला बोला। खैर, तो ये सब चीजें तो चल ही रही थी। तो अब पूछताछ में देखिए, अब पूछताछ के लिए बड़ी टीम का गठन किया गया था। खुद एसएसपी पटना की तब गरिमा मल्लिक थी, वह भी पहुंची और साथ में ग्रामीण एसपी कांतेश कुमार मिश्रा, बार की एएसपी लिपि सिंह और साथ में बार के एसएचओ संजीत कुमार। अब जो प्रश्नावली तैयार की गई थी और जिससे यह समझा जा रहा था कि जितनी सख्ती है Anant Singh बहुत कुछ उगल सकते हैं, लेकिन Anant Singh ने उगला कितना यह आपको बताएंगे इसी कहानी में। तो देखिए, Anant Singh से जो पूछताछ की शुरुआत हुई, सबसे पहला सवाल तो यही दागा गया कि ए के सैंतालीस आपको मिला कहां से था, किसने दिया था, कब दिया था, यदि खरीदे थे तो कितने में खरीदे थे, और यदि आपके पास और ए के सैंतालीस है तो वो कहां है। Anant Singh ने कहा मुझे कुछ भी नहीं पता। तो पुलिस टीम को निराशा। अब हैंड ग्रेनेड के बारे में सवाल पूछा गया। यह हैंड ग्रेनेड जो बरामद हुआ था Anant Singh के घर से, उसे उच्च कोटि का विस्फोटक बताया गया था, हाईली एक्सप्लोसिव था, और कहा गया था कि यह हैंड ग्रेनेड वैसा है जैसा आर्मी इस्तेमाल करती है। बाद में आपको मालूम है कि लदमा गांव से कोई एक किलोमीटर दूर ले जाकर इसे एक्सपर्ट्स ने डिफ्यूज किया था। तो Anant Singh से सवाल पूछा गया इस हैंड ग्रेनेड के बारे में कि यह हैंड ग्रेनेड आपको किसने दिया था। Anant Singh ने कहा कुछ भी नहीं पता, किसी ने रख दिया होगा। यह बात पुलिस का कहना था, किसी ने रख दिया होगा। Anant Singh ने क्या कहा यह आगे बताएंगे। फिर यह कहा गया कि 17 अगस्त को जब पुलिस आपको तलाशने पहुंची पटना के सरकारी आवास पर, तो आप कैसे फरार हो गए, कौन सी गाड़ी थी? Anant Singh ने कहा मुझे कुछ भी नहीं पता, बाहर गाड़ी खड़ी थी, हम बाहर निकले, बैठे और चल दिए। फिर यह पूछा गया कि आपको दिल्ली पहुंचने तक के रास्ते में किससे किससे मुलाकात हुई, किसने पनाह दिया, दिल्ली में कहां रुके? Anant Singh ने कहा मुझे कुछ भी याद नहीं है।
फिर आगे सुनिए, वह तीनों वीडियो जो Anant Singh ने फरारी के दरमियान बनाया था, इसके बारे में सवाल पूछे गए कि यह वीडियो आपने कहां बनाया? Anant Singh ने कहा रास्ते में बनाया। Anant Singh से पूछा गया वह व्यक्ति जो वीडियो में आपसे सवाल पूछ रहा था और आप जवाब दे रहे थे, वह व्यक्ति कौन था? Anant Singh ने कहा मुझे कुछ भी पता नहीं, मैं नहीं जानता। तो इसके बाद भोला सिंह और मुकेश सिंह को मारने की साजिश के प्लान के बारे में गंभीरता से पूछताछ हुई। Anant Singh ने कहा दुश्मन है मेरा, वह मुझे मरवाना चाहता है। तो देखिए, जैसे ही भोला सिंह और मुकेश सिंह की चर्चा शुरू हुई तो एक और कांड या एक और गिरफ्तारी का जिक्र पटना में शुरू हो गया। 20 जनवरी 2018, तब Anant Singh के रिश्ते, सरकारी रिश्ते ठीक ठाक थे और Anant Singh की पहुंच भी ठीक ठाक थी। पटना में एसएसपी थे मनु महाराज। मनु महाराज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और वहां दो अपराधियों की गिरफ्तारी का जिक्र किया गया। ये दो अपराधी जो गिरफ्तार किए गए थे उसमें एक मोनू था जो मराची के जलालपुर का रहने वाला था। बताया यह गया कि ये जो मोनू है वह अपने भाई सोनू के साथ सोनू मोनू गैंग चलाता है। दूसरी गिरफ्तारी नीलेश की हुई थी जो नालंदा जिले का रहने वाला बताया गया। बताया यह भी गया कि मोनू सोनू ये दोनों जो हैं प्रोफेशनल सुपारी किलर्स हैं और इसका संबंध उत्तर प्रदेश के माफिया डॉन मुख्तार अंसारी से हो गया है। नीलेश के बारे में बताया गया कि यह पटना का कभी बहुत बड़ा गैंगस्टर रहा, गुड्डू शर्मा का शूटर था। तो इन दोनों की गिरफ्तारी क्यों की गई? इन दोनों की गिरफ्तारी हुई थी लाहौर में एक चिमनी भट्टे पर, जैसा एसएसपी मनु महाराज बता रहे थे। वे कह रहे थे कि चिमनी भट्टा पर जब इन दोनों अपराधियों की छुपे होने की जानकारी मिली और पुलिस वहां पहुंची तो इन लोगों ने गोलियां चलाई, पुलिस को भी जवाब में गोलियां चलानी पड़ी और गिरफ्तारी के बाद कई राज खुले। गिरफ्तारी के बाद यह मालूम हुआ कि ये दोनों जो हैं वह Anant Singh की हत्या का प्लान कर रहे थे। Anant Singh के साथ साथ मनी पहलवान एलियस मनी सिंह, जो Anant Singh के बेहद करीबी माने जाते हैं, उनकी हत्या का प्लान भी किया जा रहा था और इस हत्या के लिए 50 लाख रुपए की सुपारी ली गई थी। मनी सिंह तब मुखिया का चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे थे, यह बात भी बताई गई। यह बात भी जानकारी में आई और कहा गया कि Anant Singh को मारने की एक कोशिश सोनपुर मेले में की गई थी। आपको मालूम है कि सोनपुर का मेला सोनपुर बिहार में, जहां विश्व प्रसिद्ध पशु मेला लगता है और बड़े ही शौक से बड़ी ही तैयारी के साथ वहां Anant Singh जाते हैं। Anant Singh को क्या-क्या शौक आपको पता ही है, घोड़ा पालना, हाथी पालना, अजगर पालना। तो Anant Singh वहां घोड़े लेकर जाते थे, घोड़ा की प्रतियोगिता में, घुड़दौड़ की प्रतियोगिता में शामिल अपने घोड़े को कराते थे और किसी भी कीमत पर उनका घोड़ा ही सबसे आगे दौड़े, इस बात को कमिट करते थे, इस बात को प्रतिबद्ध करते थे। तो यह कहा गया कि सोनपुर मेला में Anant Singh को ही मार देने का प्लान तैयार कर लिया गया था, लेकिन जिस दिन इस प्लान को एग्जीक्यूट किया जाना था, मतलब जिस दिन Anant Singh की हत्या की जानी थी, उस दिन Anant Singh संयोग बस सोनपुर मेले में पहुंचे ही नहीं थे, इसलिए बच गए थे। देखिए, मोनू के बारे में यह भी बताया गया कि 8 सितंबर 2017 को इसने बाढ़ की अदालत में गुड्डू सिंह की हत्या कर दी थी। तो अब यह मामला भी आया और उधर पूछताछ चल रही थी। पूछताछ में Anant Singh कहां फंसे, इस बात को समझिए। Anant Singh ने कहा था कि 2005 में विधायक बनने के बाद हम लदमा गांव ही नहीं गए, लेकिन यह बात झूठ निकली। लिपि सिंह जो केस की इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर थी, आईपीएस, जेडीयू के सांसद, तब सांसद ही थे, RCP Singh की बेटी, उसने Anant Singh को एक वीडियो दिखाई और कुछ तस्वीरें दिखाई। यह वीडियो और तस्वीर Anant Singh नकार नहीं सकते थे। जो यह दिखाया गया उसमें Anant Singh अपने गांव में थे और किस सिलसिले में थे? Anant Singh ने अपनी बेटी की शादी बहुत ही भव्यता के साथ अपने गांव में की थी कुछ वर्ष पहले, और इस दौरान Anant Singh अपने गांव में ही थे। तो यह तस्वीर, Anant Singh कड़ी सुरक्षा में थे। Anant Singh नकार नहीं पाए, इंकार नहीं कर पाए कि हां मैं गांव बीच-बीच में नहीं गया हूं। दूसरी तस्वीर दिखाई गई जिसमें Anant Singh ए के सैंतालीस के पहरे में थे। तो यह तस्वीर भी Anant Singh ने स्वीकारा कि हां मेरी तस्वीर है, लेकिन सैंतालीस कहां किसके पास मुझे पता नहीं। जो तीसरी तस्वीर दिखाई गई वह तस्वीर थी Anant Singh के बड़े भाई विधान पार्षद, बिहार विधान परिषद के सदस्य दिलीप कुमार सिंह की असमय मृत्यु के बाद गांव में हुए श्राद्ध की। तो Anant Singh यहां फंसे, लेकिन Anant Singh से और भी सवाल पूछे गए। पूछा यह गया कि आप भोला सिंह और मुकेश सिंह को मरवाना क्यों चाहते हैं, क्या प्लान कर रहे थे? Anant Singh ने कहा वह मेरा दुश्मन है, वह मुझे मरवाना चाहता है। Anant Singh से सवाल दागा गया कि ऑडियो में आप हत्या की साजिश रचते, हथियारों का बंदोबस्त करते, पैसे का इंतजाम करते, शूटर्स भेजते दिखाई पड़ रहे हैं, सुनाई पड़ रहे हैं। Anant Singh ने कहा ऑडियो फॉडियो मैं कुछ भी नहीं जानता। इसके बाद Anant Singh से विवेका पहलवान के भाई संजय पहलवान की हत्या के बारे में सवाल दागा गया। संजय पहलवान की हत्या पटना में की गई थी। फिर राम जन्म यादव, वह भी एक अपराधी था, उसकी हत्या कैसे हुई, क्या इसमें Anant Singh की भूमिका थी?
Anant Singh से सवाल पूछा गया, Anant Singh ने कहा मुझे पता ही नहीं राम जन्म यादव है कौन, मैं कोई चोर चुहार कुत्ता बिलाई को नहीं जानता हूं। यह Anant Singh के शब्द रहे होंगे। फिर Puttus यादव 2015 का चर्चित हत्याकांड, इस बारे में Anant Singh से भी सवाल दागा गया। फिर अठमल गोरा में तिहरा हत्याकांड, इस बारे में सवाल दागा गया। लेकिन यह सच है कि Anant Singh से पुलिस रिमांड में पुलिस के तमाम पदाधिकारी, वीडियोग्राफी हो रही थी, कोई ऐसा जवाब हासिल नहीं कर पाए जिसके आधार पर आगे दबिश दी जाती, अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी होती या और भी हथियार बरामद किए जाते। तो जब कुछ भी नहीं मिला, पुलिस ने माना कि हमने कुछ हासिल किया है और इसका फायदा हमें तब मिलेगा जब कोर्ट में इस मामले में ट्रायल होगा। तो आपको यह भी बता दें, यही बता देते हैं कि मामले को जल्दी जल्दी ट्रांसफर करा लिया गया था पटना की अदालत में, एमपी एमएलए कोर्ट में, क्योंकि तब Anant Singh मोकामा से जीते हुए विधायक थे, तो यह केस ट्रांसफर कराया गया। लेकिन जब पूछताछ हुई थी या फिर पूछताछ के बाद जेल भेजा जाना था, तब तक यह मुकदमा बाढ़ कोर्ट में ही था। तो पूछताछ के बाद Anant Singh को ले जाया गया बाढ़ की अदालत में। अदालत ने पूछा, Anant Singh लौटे थे पुलिस की कस्टडी से, आपको कोई शिकायत तो नहीं है? Anant Singh ने कहा कोई शिकायत नहीं है। लेकिन Anant Singh के वकील और Lallu Mukhiya के वकील, देखिए दोनों साथ जेल से बाहर निकाले गए थे, दोनों साथ जेल भेजे जा रहे थे। पूछताछ के दौरान क्रॉस चेक के लिए दोनों को एक साथ बैठाकर, दोनों को अलग-अलग बैठाकर पूछताछ भी की गई थी। तो कोर्ट में जब वापसी हुई पुलिस रिमांड के बाद, तो दोनों के वकील ने वहां अनुमंडल अभियोजन प्राधिकारी, जो प्रोसिक्यूशन ऑफिसर सब डिविजनल, उनका नाम था सुनील कुमार कंधबे, उनके पास एक शिकायत जमा किया गया। यह शिकायत इन दोनों की ओर से था और इस शिकायत में कहा गया कि पुलिस वालों ने कुछ प्लेन पेपर पर, सादे कागज पर हमसे दस्तखत करा लिया है, तो इस सादे कागज का इस्तेमाल आगे गलत हो सकता है, यह जानकारी कोर्ट को दी गई। खैर चलिए, Anant Singh जेल में ही रह गए। बाद में कई महीनों के बाद Lallu Mukhiya को जमानत मिल गई थी, Lallu Mukhiya बाहर आए और बाद में Anant Singh और Lallu Mukhiya अलग-अलग हो गए। देखिए, Anant Singh की इच्छा के खिलाफ, या यूं कहें कि Anant Singh से हटने के बाद Lallu Mukhiya ने भी अपनी राजनीतिक पारी की शुरुआत की। Anant Singh जेल में ही रहे तब तक बिहार विधानसभा का चुनाव 2020 आ गया, नवंबर 2020 में। Anant Singh 2015 में निर्दलीय जीते थे, अब उन्हें राजद का टिकट मिल गया, जेल में ही हैं। Anant Singh राजद के उम्मीदवार और उनके सामने इस बार मोकामा में पुराने प्रतिद्वंदी Lalan Singh नहीं थे, मतलब नलिनी रंजन शर्मा उर्फ ललन सिंह। इस दफे जेडीयू ने उम्मीदवार बनाया राजीव लोचन सिंह को, जो मोकामा के बहुत ही प्रसिद्ध वेंकटेश सिंह के परिवार से आते हैं। वेंकटेश सिंह की चर्चा हमने इसलिए कर दी क्योंकि वेंकटेश सिंह वैसे शख्सियत रहे जिनके घर में कभी अटल बिहारी वाजपेयी और कैलाशपति मिश्र जैसे नेताओं का आना जाना था। तो राजीव लोचन इस चुनाव में Anant Singh के सामने टिक नहीं पाए, क्योंकि मोकामा का चुनाव बाहुबल का चुनाव होता है और Anant Singh ने फिर से जीत हासिल की जेल में रहते हुए राजद के टिकट पर, और 2015 के मुकाबले अधिक मतों से चुनाव जीते। लेकिन विधायक बनने के बाद भी Anant Singh को कोई राहत नहीं मिली, उन्हें कहीं से जमानत नहीं मिली। और फिर 21 जून 2022 को इस मामले में जो ए के सैंतालीस और हैंड ग्रेनेड की बरामदगी का मामला था, उस मामले में Anant Singh को 10 साल की सजा सुना दी गई। तो इस तरीके से Anant Singh की बिहार विधानसभा की सदस्यता वे खत्म हुई। अब देखिए मोकामा में आगे चुनाव होगा, उपचुनाव होगा। कहा जा रहा है कि Anant Singh अपनी पत्नी Neelam Devi को ही चुनाव लड़ाएंगे। खैर, चुनाव की बात हम यहां नहीं करेंगे, लेकिन Anant Singh की इस शॉर्ट सीरीज को हम यहीं खत्म नहीं कर रहे हैं। हमारे दर्शक लगातार कह रहे हैं कि और भी कहानियां बताएं, तो देखिए कल भी आपको सुनाएंगे। कल 28 जून 2022 को अनंत सिंह सीरीज की सातवीं कहानी, और यह कहानी जब आप सुनेंगे तो आप दंग रह जाएंगे। यह कहानी होगी जब Anant Singh को मार दी गई थी गोली। कुछ ऐसी तस्वीरें दिखाएंगे जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे। तो देखते रहिए Khabron Ke Piche को। यदि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल Khabron Ke Piche को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप फेसबुक पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा। एक और अनुरोध कि यदि आप मुझसे कोई कहानी सुनना चाहते हैं, कोई कहानी बताना चाहते हैं, कोई भूल सुधार चाहते हैं या सीधे तौर पर संपर्क करना चाहते हैं तो आप हमें Gyaneshwar live at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हैं। मेल करते वक्त आप अपना नंबर भी लिखकर भेजिए, जरूरत होने पर हम आपसे बातचीत करेंगे। आपकी पहचान को हम तब तक गोपनीय रखते हैं जब तक आपसे अनुमति न प्राप्त कर लें। तो आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, बहुत बहुत धन्यवाद।